दोस्तों फाइनली आईटीसी लिमिटेड के क्वार्टर वन के रिजल्ट्स आ चुके हैं और साथ ही साथ में कंपनी ने टेन इस टू हंड्रेड के रेशियो से डीमर्जर भी अनाउंस कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों पहले आईटीसी लिमिटेड के क्वार्टर वन रिजल्ट्स की बात कर लेते हैं, उसके बाद में हम लोग जो है डीमर्जर की यहाँ पे बात करेंगे। तो सबसे पहले अगर मैं कंपनी का आपको नेट प्रॉफिट बताऊं तो अभी क्वार्टर वन के अंदर में जो कंपनी ने नेट प्रॉफिट रिपोर्ट किया है वो 4,902 करोड़ का रिपोर्ट किया है, जो कि अगर आप previous year last financial year के क्वार्टर वन से कंपेयर करोगे तो तब जो कंपनी का नेट प्रॉफिट था वो 4,169 करोड़ का था। तो नेट प्रॉफिट के अंदर हमें ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 17.58% की ग्रोथ देखने को मिली है, जो कि काफी ज्यादा अच्छी ग्रोथ है। एंड ये एक्सपेक्टेशन से भी काफी अच्छे रिजल्ट्स आए हैं ग्रोथ के मामले में, जो कि नेट प्रॉफिट है उसके मामले में, तो ये काफी अच्छी बात है। अगर हम बात करें यहाँ पे कंपनी के रेवेन्यू की, तो जो टोटल रेवेन्यू रहा है कंपनी का क्वार्टर वन के अंदर में वो 16,995 करोड़ का रहा है। एंड लास्ट ईयर के क्वार्टर वन के अंदर में जो कंपनी का टोटल रेवेन्यू था वो 18,320 करोड़ का था। तो हमें टोटल रेवेन्यू के अंदर यहाँ पे ईयर ऑन ईयर बेसिस पे एक फॉल देखने को मिला है एंड 7.2% से जो है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे हमें गिरावट देखने को मिली है कंपनी के टोटल रेवेन्यू के अंदर। अब कंपनी का टोटल रेवेन्यू तो कम हुआ है, यानी कि कंपनी की सेल्स में तो हमें डिक्रीज आता हुआ देखने को मिला है, बट कंपनी के नेट प्रॉफिट्स में हमें एक अच्छा पॉजिटिविटी देखने को मिला है और साथ ही साथ में 17% का ग्रोथ देखने को मिला है नेट प्रॉफिट के अंदर। तो आप कह सकते हो टोटल रेवेन्यू वाले पार्ट को आप इग्नोर करके चल सकते हो, because company ने अपने एक्सपेंसेस को काफी कम कर लिया है। इसी वजह से कंपनी का टोटल रेवेन्यू कम होने के बावजूद भी कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है उसमें हमें एक शानदार ग्रोथ आती हुई देखने को मिली है। अब आइए एक बार ही बात कर लेते हैं कि ये जो क्वार्टर वन रिजल्ट्स आए हैं, क्या ये क्वार्टर वन रिजल्ट्स जो है बड़े-बड़े फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस और बड़े-बड़े ब्रोकरेज फर्म्स की एक्सपेक्टेशन से मीट करें हैं या फिर नहीं। तो यहाँ पे लगभग छह ब्रोकर्स जो कि काफी जाने माने अच्छे खासे बड़े ब्रोकर्स हैं, उन्होंने एक्सपेक्ट किया था कि कंपनी का जो क्वार्टर वन के अंदर में नेट प्रॉफिट आएगा वो 4,838 करोड़ के आसपास में आएगा और ऐसा ही हुआ। कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो इनकी एक्सपेक्टेशन से भी ज्यादा आया, तो ये काफी अच्छा माना जा रहा है। और साथ ही साथ में इन्होंने एक्सपेक्ट किया था कि जो कंपनी का रेवेन्यू है वो 17,326 करोड़ तक आएगा, बट कंपनी ने यहाँ पे इनको मात दे दी है एंड कंपनी का जो यहाँ पे टोटल रेवेन्यू रहा है वो इनकी एक्सपेक्टेशंस को मीट नहीं कर पाया और एक्सपेक्टेशन से कम है। तो आप कह सकते हो रिजल्ट्स ऑल, आप कह सकते हो ऑलमोस्ट अच्छे ही आए हैं, because company का जो यहाँ पे नेट प्रॉफिट है उसके अंदर हमें काफी अच्छी ग्रोथ देखने को मिली है एंड वो एक्सपेक्टेशन से भी ज्यादा आए हैं। बट दूसरी तरफ जो कंपनी का टोटल रेवेन्यू है वो एक्सपेक्टेशन से कम आया है, बट अगर आप मेजोरिटी ऑफ the देखोगे तो यहाँ पे नेट प्रॉफिट को ही आप ज्यादा अहमियत देते हो। अब आइए, ये तो हो गई क्वार्टर वन रिजल्ट्स की जो कि काफी अच्छे हमें देखने को मिले हैं। अब एक बार ही कंपनी के आईटीसी होटल डीमर्जर वाली अपडेट को कवर कर लेते हैं। तो फाइनली कंपनी ने एक काफी बड़ी स्टेटमेंट यहाँ पे दे दी है। कंपनी ने बताया है कि वो ITC hotels को यहाँ पे डीमर्ज करेंगे वन इस टू टेन के रेशियो से।
अब ये जो डीमर्जर है वन इस टू टेन के रेशियो से होगा, जो कि new shares is to old shares होगा, जिसका मतलब यह है अगर आपके पास में आईटीसी के 10 स्टॉक्स हैं तो यहाँ पे आपको ITC hotels के अंदर में एक स्टॉक दिया जाएगा। मतलब हर एक हर 10 स्टॉक्स के ऊपर में आपको एक स्टॉक जो है ITC hotels का मिलेगा। अगर आपके पास में आईटीसी के 20 स्टॉक्स होंगे तो होटल बिजनेस में आपको दो स्टॉक्स मिल जाएंगे। तो ऐसे ही वन इस टू टेन के रेशियो से ये डीमर्जर किया जाएगा। इसकी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अभी तक कंपनी ने अनाउंस नहीं करी है। जैसे ही एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट आईटीसी अनाउंस करता है मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। बाकी आज के वीडियो के अंदर में इतना ही रखते हैं। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Finomedia के अंदर आपको ऐसी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.